Good morning बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, टेंथ science में जो है आप chemistry पढ़ रहे हैं बच्चों, और आज का जो टॉपिक है बच्चों वो है balanced and unbalanced chemical equations, संतुलित और असंतुलित रासायनिक समीकरण जिसको Hindi में कहते हैं बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन क्या होता है आप इसमें ध्यान देंगे, थोड़ा नोट्स बनाएंगे बच्चों। तो a balanced a balanced chemical a balanced chemical equation a balanced chemical equation has an has an equal has an equal number has an equal number of atom equal number of atom of different of different elements elements in the reaction in the reactant, not reaction, in the reactant in the reactant and product and and product। तो प्यारे बच्चों, जो बैलेंस केमिकल इक्वेशन होगा उसमें क्या होगा बच्चों, equal number of atom, equal number of atom, मैं इसको मार्क कर रहा हूं बच्चों, इक्वल नंबर ऑफ एटम्स। ठीक है बच्चों, डिफरेंट एलिमेंट के जो इक्वल नंबर ऑफ एटम होंगे, चाहे वो रिएक्टेंट में है और चाहे प्रोडक्ट में है बच्चों। ठीक है बच्चों, प्रोडक्ट और रिएक्टेंट में इक्वल नंबर ऑफ एटम होंगे सब्सटेंस के। ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये क्या कह रहा है, a balance chemical equation has an equal number of atom of different element in reactant and product का मतलब हो गया जो केमिकल बैलेंस केमिकल इक्वेशन है उसमें क्या होंगे, भिन्न जो डिफरेंट एलिमेंट हैं उनके क्या होंगे, इक्वल एटम होंगे रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में। ठीक है बच्चों, इक्वल एटम होने चाहिए जैसे अगर ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के क्या होने चाहिए, रिएक्टेंट में भी जो है उतने ही एटम होने चाहिए जितने एटम कहाँ होने चाहिए बच्चों, प्रोडक्ट में होने चाहिए। फॉर एग्जांपल मैंने आपको ये बताया बच्चों। तो लिए चलते हैं बच्चों, आपको एक एग्जाम्पल की ओर लिए चलते हैं और एग्जाम्पल के द्वारा आपको क्लियर होने वाला है बच्चों, ध्यान देंगे और तब जो है आप इक्वेशन को बैलेंस करेंगे बच्चों। तो बच्चों जिंक है Z N plus H two S O four H two S O four is equal to Z N S O four, zinc sulphate है बच्चों ये, Z N S O four plus H two. ठीक है बच्चों, एक केमिकल रिएक्शन हमारे पास ये दे रखा है, आपको चेक करना है बच्चों कि ये इक्वेशन बैलेंस है या अनबैलेंस्ड है बच्चों। तो क्या होगा, नंबर ऑफ एटम जो रिएक्टेंट में सब्सटेंस के जो नंबर ऑफ एटम है वही प्रोडक्ट में भी होने चाहिए बच्चों। ठीक है, ये रिएक्टेंट है बच्चों, ये क्या है बच्चों, रिएक्टेंट है। इधर के क्या है बच्चों, रिएक्टेंट। ये क्या है, रिएक्टेंट। ये क्या है बच्चों, रिएक्टेंट है। यहां से यहां तक ये दो तो आपके पास रिएक्टेंट है और आपके पास दो क्या है बच्चों, प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, क्या है, दो आपके पास प्रोडक्ट हैं। और सब्सटेंस क्या क्या हैं बच्चों, यहाँ पर जिंक है, हाइड्रोजन है, सल्फर है, ऑक्सीजन है। तो इनके जो एटम हैं रिएक्टेंट में जो ये एटम होंगे इनके, वही प्रोडक्ट में भी होंगे बच्चों। तो थोड़ा सा हम चेक करते हैं बच्चों, तो थोड़ा सा आप ध्यान देंगे बच्चों और बहुत धीरे धीरे आपको पढ़ाया जा रहा है और आप नोट्स भी इसके बनाएंगे बच्चों और आपको निश्चित रूप से क्लियर हो जाएगा। Number of number of number of zinc atoms, zinc atoms. तो बताइए बच्चों नंबर ऑफ जिंक एटम्स कितने हैं। यहां पर देखिए बच्चों, यहां पर जो है मैं दोनों बना देता हूं बच्चों, थोड़ा ध्यान देंगे। यहां पर बना देता हूं बच्चों रिएक्टेंट, यहां पर रिएक्टेंट बना देता हूं बच्चों और यहां पे प्रोडक्ट्स बना देता हूं बच्चों। ठीक है बच्चों, अब आप हमें बताएंगे बच्चों जिंक के एटम कितने हैं बच्चों रिएक्टेंट में, एक है ना बच्चों, यहाँ पर एक एटम है ना, जिंक का एक एटम है ना, तो कितना एटम हो गया बच्चों, वन। और प्रोडक्ट में जिंक के कितने एटम है बच्चों, वन। तो इसका मतलब ये तो बैलेंस हो गया बच्चों, दोनों में रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में जो है बच्चों एटम क्या होने चाहिए बच्चों, इक्वल होने चाहिए बच्चों। ठीक है, दोनों में एटम क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। और अब दूसरे पे चलते हैं बच्चों, दूसरा जो है दूसरे पे आप चलेंगे बच्चों। तो अब हम करेंगे बच्चों, ध्यान दीजिए, number of number of hydrogen atom, number of hydrogen hydrogen atoms, तो बताइए बच्चों, हाइड्रोजन के एटम कितने हैं बच्चों यहाँ पे? यहाँ पर हाइड्रोजन के एटम कितने हैं बच्चों? टू। ये देखिए बच्चों टू हो गए। और प्रोडक्ट में हाइड्रोजन के एटम कितने हो गए बच्चों? टू। तो यहाँ भी टू और यहाँ भी टू, तो ये भी बैलेंस हो गया बच्चों, ठीक है ना बच्चों। अब कौन रह गया बच्चों? Number of sulphur atom, number of number of sulphur atoms. तो नंबर ऑफ सल्फर एटम कितने हो गए बच्चों? यहाँ कितने हैं बच्चों? वन है ना बच्चों। यहाँ कितने हैं बच्चों? यहाँ पर वन है, ये देखिए बच्चों। और यहाँ भी कितने हैं बच्चों? वन है। तो यहाँ पर जो है रिएक्टेंट में भी उतने ही है और प्रोडक्ट में भी उतने ही एटम हो गए बच्चों। और ये चलते हैं आपको, अब क्या बच गया बच्चों? सल्फर भी हो गया। Number of number of oxygen atoms, number of oxygen atom कितने हैं बच्चों यहाँ पे? चार है ना बच्चों, चार है ना बच्चों यहाँ पे। तो यहाँ पे चार हो गए। और यहाँ कितने हो गए बच्चों? यहाँ भी चार हो गए। तो बच्चों देखिए क्या हो रहा है, ओवरऑल क्या हो रहा है कि जितने भी सब्सटेंस हैं, रिएक्टेंट में जितना भी सब्सटेंस हैं और प्रोडक्ट में जितने भी सब्सटेंस हैं, उनके एटम में कोई चेंज नहीं हुआ बच्चों। यहाँ देखो बच्चों, रिएक्टेंट में जिंक का एक एटम है तो प्रोडक्ट में भी कितना है? एक एटम है। रिएक्टेंट में हाइड्रोजन के एक दो एटम है, प्रोडक्ट में भी दो एटम है। सल्फर का रिएक्टेंट में एक एटम है, प्रोडक्ट में भी एक एटम है। और ऑक्सीजन के चार एटम है रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में भी चार एटम है। तो अब आप क्या कहेंगे बच्चों, अब आप क्या कहेंगे कि ये केमिकल रिएक्शन क्या है? बैलेंस्ड है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब यहां पर हम इसको क्या कहेंगे बच्चों, ये क्या हो गया आपका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन हो गया, क्योंकि यहां पर जो है बच्चों, जो रिएक्टेंट के रिएक्टेंट में जो सब्सटेंस के एटम हैं वही जो है प्रोडक्ट प्रोडक्ट में जो सब्सटेंस है उसके एटम के बराबर हो रहा है बच्चों। अब हम अनबैलेंस्ड बताएंगे बच्चों, ठीक है बच्चों, unbalanced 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 chemical chemical equation, unbalanced chemical equation. बहुत धीरे धीरे लिख रहा हूं बच्चों कि आप जो है इसको लिख भी दें और आपको बच्चों आपको नोट्स भी बनाने हैं। पहले तो बच्चों आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं और उसके बाद जो है इसको याद भी करना है बच्चों। अब देखिए बच्चों, अनबैलेंस्ड क्या होगा, अनबैलेंस्ड में क्या होगा, जो रिएक्टेंट के एटम हैं सब्सटेंस के, वो प्रोडक्ट के एटम के बराबर नहीं होंगे। चलो बच्चों आपको बता भी देते हैं कि किस प्रकार से। अब बच्चों मैं एक इक्वेशन लिख देता हूं बच्चों।
ये देखिए बच्चों, H two H two plus O two equal to H two O, ठीक है बच्चों, इक्वल टू एच टू, ये पानी बन गया बच्चों। हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन के दो एटम आपस में मिले और उन्होंने क्या बना दिया, कंपाउंड बना दिया एच टू, ठीक है। अब बच्चों आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा बच्चों कि रिएक्टेंट क्या है। रिएक्टेंट तो आपके पास ये हो गया बच्चों, दो रिएक्टेंट हो गया आपके पास, ठीक है, रिएक्टेंट रिएक्टेंट्स, ठीक है बच्चों, दो रिएक्टेंट हो गए और एक प्रोडक्ट हो गया, एक क्या हो गया, प्रोडक्ट आपके पास हो गया बच्चों। तो अब आप चेक करेंगे बच्चों कि क्या हो रहा है इसमें, ठीक है। अब आप चेक करेंगे तो चेक करने के लिए बच्चों यहां पर जो है, यहां पर जो है मैं लिख देता हूं बच्चों रिएक्टेंट, यहां पर मैं क्या लिख देता हूं बच्चों, रिएक्टेंट लिख देता हूं बच्चों, रिएक्टेंट्स, ठीक है, दो हैं यहाँ पे, और यहां पर लिख देता हूं बच्चों प्रोडक्ट, यहां पर लिख देता हूं प्रोडक्ट, ठीक है ना, ठीक है ना बच्चों, आ रहा है ना बच्चों। अब यहां पर लिखेंगे नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम, दो ही तो है बच्चों इसमें, हाइड्रोजन और oxygen, number of hydrogen atom atoms, ठीक है बच्चों। तो रिएक्टेंट में कितने हैं बच्चों, रिएक्टेंट में कितने हैं बच्चों, बताओ बच्चों कितने हैं बच्चों, दो, कितने हैं बच्चों, दो है यहाँ पे, और प्रोडक्ट में कितने हैं बच्चों, दो, ठीक है, बिल्कुल सही है। ये तो हाइड्रोजन तो बैलेंस है बच्चों, हाइड्रोजन के एटम तो बैलेंस्ड हैं बच्चों। अब number of number of oxygen atoms, अब ऑक्सीजन के एटम्स कितने हैं बच्चों यहाँ पे बताओ बच्चों, दो, यहाँ पर ऑक्सीजन के एटम दो हैं और प्रोडक्ट में कितने रह गए बच्चों, एक रह गया। तो क्या कहेंगे आप, अब आप क्या कहेंगे, है ये बैलेंस्ड बच्चों, है बैलेंस्ड नहीं बच्चों। क्यों? क्योंकि जो है बच्चों हाइड्रोजन हाइड्रोजन को तो बैलेंस कर दिया आपने, ये देखो रिएक्टेंट में दो एटम हैं और प्रोडक्ट में भी दो एटम हैं, लेकिन ऑक्सीजन को नहीं किया है बच्चों आपने बैलेंस। तो यहाँ पर ऑक्सीजन के तो दो एटम हैं रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में वन एटम हो गया। तो इसका मतलब जो है बच्चों ये इक्वेशन जो है आपका बैलेंस्ड नहीं है, ये क्या है आपका अनबैलेंस्ड इक्वेशन है। तो अनबैलेंस्ड इक्वेशन में क्या होगा बच्चों, जो अनबैलेंस्ड इक्वेशन होगा उसमें किसी सब्सटेंस के, किसी भी सब्सटेंस के पदार्थ के जो एटम हैं रिएक्टेंट में, वो प्रोडक्ट में बराबर नहीं होंगे बच्चों। और बैलेंस्ड कब होगा? जब किसी सब्सटेंस के रिएक्टेंट में जो एटम हैं वो प्रोडक्ट में भी उतने ही होने चाहिए बच्चों। तो प्यारे बच्चों, हमने आज आपको इस वीडियो में पूरी कोशिश की है बताने की कि बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन क्या होता बच्चों। तो प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर बने हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करते हुए नोटिफिकेशन ऑन कर दें, ताकि समय समय पर glow of physics के द्वारा बनने वाली जो उपयोगी वीडियो है बच्चों आप तक पहुंच सके। आने वाली वीडियो में मैं आपको जो केमिकल इक्वेशंस हैं उनको बैलेंस्ड करना बताऊंगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, चैनल पर बने रहने के लिए एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद।